गोपालगंज में शराब माफियाओं ने सड़क पर उत्पाद विभाग की गाड़ी को देखकर उसमें टक्कर मार दी, लेकिन किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया और आगे जाकर उनकी स्कॉर्पियो गाड़ी एक गड्ढे में पलट गई। यह कोई पहली घटना नहीं है। गाड़ी के पलट जाने के बाद वहां पर शराब भी पकड़ ली गई और गाड़ी को भी फिलहाल जब्त कर लिया गया है, लेकिन उसमें जो तस्कर सवार थे वह भागने में सफल हो जाते हैं, मतलब कि तस्करों की गिरफ्तारी नहीं हो सकी। तो दूसरी तरफ खगड़िया जिले में ड्रोन से एक विशेष अभियान चलाकर दो दिनों के अंदर 1500 लीटर शराब जब्त की गई है। पुलिस ड्रोन से उस इलाके को टारगेट करती है जिन इलाकों में उनके लिए पहुंचना आसान नहीं है, और पुलिस को यह बात बखूबी मालूम है कि दो नंबर का काम उसी इलाके में ज्यादा होता है जहां पुलिस के लिए पहुंचना आसान नहीं है। अब दियरा के इलाके में ड्रोन कारगर साबित हो रहा है और ऐसा लग रहा है कि ड्रोन के माध्यम से अब वहां पे अभियान सफल हो सकता है और ड्रोन के माध्यम से सैकड़ों लीटर शराब जब्त भी की जा रही है, लेकिन शराब की तस्करी नहीं रुक रही है। और जब शराब तस्करी की खबर आती है तब शराबबंदी कानून में संशोधन को लेकर के सरकार की तरफ से जो कुछ कहा गया था उसमें क्या कुछ चल रहा है, इसकी चर्चा भी होनी जरूरी है। मद्य निषेध मंत्री ने कुछ दिन पहले ही कहा था कि संशोधन होगा और उसके लिए राय मशवरा लिया जा रहा है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
लेटेस्ट और ठोस फर्नीचर खरीदना हुआ आसान अफजल फर्नीचर से। यहाँ आपको मात्र चौंतीस हजार पाँच सौ में पूरा फर्नीचर सेट मिलेगा। स्टोर स्थित है मुजफ्फरपुर के नरसंदा चौक पर। ऑर्डर करने के लिए अभी संपर्क करें nine nine three one four eight five four three seven पर।
मद्य निषेध मंत्री सुनील कुमार ने कुछ दिन पहले कहा था कि शराबबंदी कानून में संशोधन की जरूरत है और उसके लिए राय मशवरा चल रहा है, लेकिन पिछले कई महीनों से सिर्फ इस पर चर्चा हो रही है और तस्करी भी नहीं रुक रही है और ना ही कानून में संशोधन को लेकर कोई नई जानकारी आ रही है। सरकार की तरफ से सिर्फ इतना कहा गया है कि शराबबंदी कानून में संशोधन की जाएगी, लेकिन पिछले कई महीनों से यह सिर्फ कहा जा रहा है। अगर गोपालगंज की बात करें तो वहां उत्पाद विभाग की गाड़ी में टक्कर मार दी जाती है। खगड़िया में दो दिन में लगभग 1500 लीटर शराब बरामद की जाती है। दो दिन में 1500 लीटर शराब इसलिए बरामद होती है क्योंकि वहां ड्रोन के माध्यम से विशेष अभियान चलाया जा रहा है और दो दिन पहले तक जब ड्रोन से अभियान नहीं चल रहा था तब तक तो वह शराब बनाई जा रही थी और पिलाई भी जा रही थी। आप खुद इसके बारे में सोच सकते हैं। यह भी सच है कि पुलिस लगातार इस प्रकार के अभियान को नहीं चला सकती है और अगर पुलिस अपना अभियान रोकेगी तो निश्चित तौर पर फिर से उन इलाकों में अवैध व्यापार शुरू हो जाएगा। मतलब कि कुल मिलाकर सबसे ज्यादा चर्चा इस बात पर ही होनी चाहिए कि देसी शराब को पकड़ने के साथ साथ सरकार इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या खोज रही है। सरकार की तरफ से कोई भी अभियान लगातार सालों तक नहीं चलाया जा सकता है और अगर ऐसा होता है तो फिर बाकी के जो व्यवस्था है बाकी की वो राज्य में बिगड़ेगी। और कुछ वक्त पहले पटना हाईकोर्ट में इसी बात को लेकर याचिका भी दी गई थी जिसमें कहा गया था कि केवल शराब के पीछे पुलिस को लगा देने से राज्य में बाकी की व्यवस्था बिगड़ रही है और पटना हाईकोर्ट की तरफ से बाकायदा सरकार से इस बात का जवाब भी मांगा गया था कि अगर पुलिस को शराब के पीछे लगाया जा रहा है तो फिर सरकार के पास दूसरा विकल्प क्या है।
पटना हाईकोर्ट में जो याचिका दायर की गई थी उसमें कहा गया था कि अगर सरकार को शराब के पीछे पुलिस लगानी है तो कोई विशेष बल बना लिया जाए, जिससे कि जो राज्य की सामान्य पुलिस है वह अन्य प्रकार के अपराधों को लगाम लगाने में सक्षम रहे, क्योंकि केवल शराब के पीछे भागने के कारण बाकी के अपराध बेतहाशा बढ़ रहे हैं। अब तस, आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार से दियारा का जो इलाका है, नदी किनारे का जो क्षेत्र होता है, वहां जमीन में मिट्टी के अंदर देशी शराब बनाकर रखी जाती है और उसे मिट्टी से ढक दिया जाता है। इसी प्रकार से उन इलाके में वहीं वहीं पर भट्टियां बनाई जाती हैं और वहीं शराब तैयार होती है। बताया जा रहा है कि खगड़िया में जो अभियान चलाया गया है वह लगभग एक सप्ताह तक जारी रहेगी, लेकिन एक सप्ताह के पहले भी वहां अवैध धंधा हो रहा था और एक सप्ताह बाद जब अभियान बंद हो जाएगी, पुलिस को अभियान रोकनी पड़ेगी, तब फिर वहां पर धंधा होगा। मतलब कि कोई भी अभियान कुछ समय के लिए प्रभावी हो सकता है, लेकिन लंबे समय के लिए वह कोई परमानेंट सॉल्यूशन नहीं हो सकता है। बाकी मद्य निषेध मंत्री ने कहा था कि इस पर राय मशवरा लिया जा रहा है कि कैसे शराबबंदी कानून को और अधिक मतलब अच्छा बनाया जाए, जो कि जमीन पर लागू हो पाए और जमीन पर उसका प्रभाव वाकई में दिख सके। तो हमें भी इंतजार करना होगा कि सरकार क्या कुछ राय मशवरा कर रही है, क्या कुछ निर्णय लेती है। लेकिन पिछले कई महीनों से सिर्फ इंतजार हो रहा है, क्योंकि सरकार की तरफ से जो कहा गया था और उसमें ऐसा लग रहा था कि आने वाले कुछ दिनों में शराबबंदी कानून को लेकर ढील दी जाएगी और शराबबंदी कानून को लेकर सरकार की तरफ से कुछ महत्वपूर्ण फैसला जरूर लिया जाएगा। फिलहाल मद्य निषेध मंत्री ने कुछ वक्त पहले बताया था कि राय मशवरा चल रहा है, तो हमें भी उम्मीद है कि राय मशवरा जल्द खत्म होगी और शराबबंदी कानून को जमीन पर वाकई में कैसे ठीक किया जाए, कैसे दुरुस्त किया जाए और कैसे जो शराब की तस्करी है उसे वाकई में जमीन पर प्रभावी बनाया जाए, रोका जाए, इसको लेकर क्या कुछ होगा। अगर कुछ भी नया अपडेट आएगा तो उसे हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। बाकी अगर आप वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को भी लाइक कर लीजिए तथा अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हूं प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।